हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं सभी लोग अच्छे से होंगे, सीख रहे होंगे। चलिए आज की इस वीडियो में विदाउट मेकिंग एनी डिले हम शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम Endeavour, attempt, try and effort के बारे में सीखने जा रहे हैं। इन सभी शब्दों का हिंदी मतलब होता है कोशिश करना, यानी कि प्रयास करना। इस वीडियो में हम समझेंगे कि इस अर्थ में इन शब्दों में किस शब्द का कब यूज करना चाहिए। सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि ट्राई और Effort का यूज आप फिजिकली और नॉन फिजिकली एक्शन दोनों में कर सकते हैं, जबकि Attempt का यूज नॉन फिजिकली और Endeavour का यूज फिजिकली सिचुएशन में करना चाहिए। साथ ही ये भी समझ लें कि कोशिश करना इस अर्थ के लिए Endeavour को छोड़कर आप किसी भी शब्द का यूज कहीं पर भी कर सकते हैं, लेकिन Endeavour का यूज तब करना चाहिए जब सब्जेक्ट द्वारा कोई काम पहली बार लाइफ में उसके किया जा रहा हो या किसी काम को पूरी कोशिश के साथ किया जा रहा हो, तब हमें Endeavour का यूज करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक सेंटेंस देखिए, मैं मैकेनिक नहीं हूं लेकिन अपनी टीवी को बनाने की कोशिश करूंगा। I am not a mechanic but I will endeavour to repair my TV. अब आप देखें ऊपर दिए गए एग्जाम्पल में हमने Endeavour का यूज किया है, क्योंकि सेंटेंस से हमें पहली बात तो ये क्लियर हो रहा है कि ये फिजिकली एक्शन है, यानी जब हम टीवी बनाएंगे तो फिजिकली एक्शन होगा। और दूसरी बात ये क्लियर हो रहा है कि सब्जेक्ट कोई मैकेनिक नहीं है, यानी उसे रिपेयरिंग का काम नहीं आता है, बावजूद इसके वह कोशिश करने जा रहा है, यानी रिपेयरिंग का काम वह पहली बार करने वाला है, इसलिए यहाँ पर Endeavour का यूज करना बेहतर है। पर आप चाहें तो Try, Attempt या Effort में से भी किसी एक का यूज कर सकते हैं। आजकल मॉडर्न इंग्लिश में इसका यूज भी खूब होता है, लेकिन अगर आप भीड़ में अलग दिखना चाहते हैं या कुछ एडवांस्ड लेवल का बोलना चाहते हैं तो फिर Endeavour का ही यूज करें विदाउट। आइए अब कुछ और एग्जाम्पल में नजर डालते हैं। उसने लॉटरी जीतने की एक और बार कोशिश की। अब इस सेंटेंस में देखें, ये नॉन फिजिकली एक्शन में आएगा क्योंकि लॉटरी के लिए हमें कोई फिजिकली वर्क नहीं करना पड़ता है, बल्कि अगर नंबर मैच हो गया तो हम जीत जाते हैं लॉटरी। तो आप Try या Effort का भी यूज कर सकते हैं या Attempt का भी यूज कर सकते हैं, यानी आप तीन में से किसी भी एक, अ, वर्ब का यूज कर सकते हैं। लेकिन Endeavour का यूज इसीलिए नहीं कर सकते क्योंकि ना ये ऐसा काम है कि सब्जेक्ट के द्वारा पहली बार किया जा रहा है, ना इसमें सब्जेक्ट अपनी पूरी ताकत लगा रहा है। तो इसे हम इस तरह बनाएंगे।
He tried to win the lottery once again या he did effort to win the lottery once again, या फिर इस तरह he attempt to win the lottery once again. यानी कि आप Try, Effort या Attempt इन तीन में से किसी भी वर्ब को लेकर के सेंटेंस बना सकते हैं। इन शॉर्ट एक बार आप और समझ लें कि वैसे तो आप Try, Effort और Attempt को कहीं पर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जहां पर ऐसी सिचुएशन हो कि कोई ऐसा कार्य सब्जेक्ट के द्वारा किया जा रहा हो जो उसने पहले कभी किया ही ना हो, या ऐसा कार्य जिसे करना या मानना कंपलसरी हो, तो वहां पर Endeavour का यूज करना बेहतर और आपकी एडवांस्ड इंग्लिश स्किल होने की पहचान है। चलिए Endeavour के एक दो और एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि इसे हम और बारीकी से समझ पाएं। एक सेंटेंस है, कल बहुत ज़रूरी मीटिंग है तो सभी लोग ठीक 10 बजे आने की कोशिश करेंगे। सेंटेंस बनेगा, There is very important meeting tomorrow, so all the members will endeavour to come at sharp 10 o'clock. दूसरा सेंटेंस है, मैंने माइक पर कभी लोगों का सामना नहीं किया है, लेकिन कल मैं भाषण देने की कोशिश करूंगा। सेंटेंस बनेगा, I never faced crowd on mic but I will endeavour to deliver the speech tomorrow. Look at the first sentence guys. यहाँ पर ऐसा नहीं था कि ठीक 10 बजे लोग पहली बार ऑफिस पहुंच रहे थे, बल्कि यहाँ पर हमें ये पता चल रहा है कि 10 बजे पहुंचना उनके लिए कंपलसरी है, इसलिए Endeavour का यूज करना बाकी और वर्ब्स के कंपैरिजन बेटर है। ऐसे ही दूसरे सेंटेंस में हमें पता चल रहा है कि सब्जेक्ट ने लोगों के सामने इससे पहले माइक पर कभी भी भाषण नहीं दिया है। ये काम उसके लिए बिल्कुल नया और फर्स्ट टाइम है, तो इसलिए भी यहाँ Endeavour का यूज करना बेटर है। तो आई होप कि आप सभी को इन वर्ब्स का यूज करना आ गया होगा। आखिर में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को हमारी वीडियोस पसंद आती हों तो प्लीज़ लाइक किया करें और कमेंट करके हमें अपने विचार शेयर किया करें। इससे हमें बहुत ज़्यादा खुशी और मोटिवेशन मिलता है। और अगर आप लोग इन फ्यूचर भी हमें देखना चाहते हों तो don't forget to subscribe the channel, पर साथ ही बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर करें ताकि हम जब भी वीडियोस अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए keep watching and keep learning with fly yourself, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया।